हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि मैज का बेसिक कंसेप्ट आप खुद से कैसे क्लियर करें यानि अगर आपको मैज समझने में कटनाई हो रही है तो आप बेसिक कंसेप्ट को कैसे समझे जिससे आप मैज को इसली समझ सके इनी सब चीजों के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो मैं ये बताना शुरू करूँ कि मैज का बेसिक कंसेप्ट आपको कैसे क्लियर करना है उससे पहले हम कुछ चीज़े आपको बताना चाहते हैं देखिए अगर इंटरनेट पे आप कहीं भी सर्च करते हैं math कैसे पढ़े या how to study math तो आपको सबसे पहले यही बताया जाता है कि math का basic concept आप clear करें लेकिन कोई यह नहीं बताता कि math का basic concept आप clear करेंगे कैसे अगर math आपको नहीं आ रहा है तो basic concept clear नहीं है तो जब आपका basic concept clear नहीं है और math आ ही नहीं रहा है यानि आप math easily solve करीं नहीं पा रहे हैं math पढ़ने मापको कठना ही हो रही है तो आप इसका basic concept कैसे clear कर सकते हैं कहने के लिए तो कह दिया जाता है कि आप basic concept clear करें लेकिन वैसे student जिनको math नहीं आ रहा है वो basic concept कैसे clear करेंगे सबसे बड़ी बात तो यह है तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप math का basic concept खुझ से कैसे clear करेंगे लेकिन math का basic concept होता क्या है सबसे पहले हमें इसे जानना चाहिए अगर आप यह सोच रहे हैं कि counting, table और addition, subtraction, multiplication, division, LCM, HCF इतना चीज़ सीख गये और यही math का basic concept है तो आप विल्कुल गलत सोच रहे हैं दोस्तों यह तो सीखना है इसके बिना आप math सीख नहीं सकते हैं यह कहें तो math का ABCD है लेकिन addition, subtraction, multiplication, table और counting तो आप बच्पन में ही सीख गये थे लेकिन अभी तक आपको math क्यों नहीं आ रहा है जब आप यह चीज़ बच्पन में ही सीख गये थे तो अभी तो आपको math आना चाहिए था फिर problem क्या है यानि कि math का basic concept addition, subtraction, multiplication, division जो आप सीखे हैं यह तो basic calculation है इसके बिना आप math शुरू ही नहीं कर सकते लेकिन इसके अलाबा भी basic concept है जिसे आपको सीखना पड़ेगा लेकिन बात यह आती है कि basic concept है क्या आपके सामने सबसे बड़ा person तो यही है सभी student के सामने यही person है कि हम उसको बोल देते हैं कि basic concept आपको clear करना है समझ में आ जाएगा तो दोस्तों इसके लिए कोई fix फर्मूला तो है नहीं कि मैं आपको यह बता दू यह एक फर्मूला है यह आपका basic concept है हम इस चीज को ऐसे समझते हैं मालने कि कोई एक student है जिसको हम multiplication सिखा रहे हैं तो हम उसको multiplication में two या three digit का multiplication सिखाना चाहते हैं अब उस student के लिए basic concept क्या होगा उस multiplication जो हम सिखाना चाह रहे हैं 3-digits का उसके लिए basic concept क्या है उसको counting आना चाहिए फिर table आना चाहिए addition और 1-digit का multiplication आना चाहिए अगर उसको one-digit का multiplication आ रहा होगा आच्छी तरीके से तो वो two- three-digit का multiplication असानी से सीख सकता है। इस बरचे के लिए का basic concept हो गया counting, table, addition और one-digit का और student है जिसको हमको division सिखाना है अब उसको हमको division सिखाना है उस बच्चे के लिए क्लिए क्या basic concept होगा उस बच्चे को भी counting knowledge होना चाहिए table आना चाहिए subtraction आना चाहिए तब हम उसको division सिखा सकते हैं तो कहने का मतलब है कि यह depend करता है आप सिखना क्या चाहरा है यानि कि आप किस class में है उसके according आपका basic concept decide होगा यानि basic concept कहने के यह मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि कुछ ऐसा basic कुछ concept है दो चार जिवाब सीख लेंगे और math आपको आज़ेगा ऐसा नहीं है आप सीखना क्या चाहते हैं आप है किस class में इस पर depend करेग अगर उस चीज को समझे होंगे तो आपका जो अनुभव है उस चीज को समझने के साथ जो आप सीखे है math को solve करने का जो आपके practice हुआ है वह basic concept की रूप में use होगा class grade में फिर आप यहाँ पर easily समझ पाएंगे तो इस चीज को हम करें कैसे जिन भी student को basic concept नहीं clear है यानि कि math method नहीं आ रहा है तो वह कैसे करेंगे इसके लिए मैं आपको यहाँ पर दो method बताऊंगा पहला method थोड़ा lengthy है लेकिन यह superior है इसका अपर यूज करेंगे तो basic एकदम zero से start करेंगे तो काफी अच्छे तरीके से इसमें सीख सकते हैं दूसरा method थोड़ा shortcut है जिनके पास time कम है वह दूसरा method का भी यूज कर सकते हैं आप decide आपको करना है कि आप किस method कि जाएंगे जो आपको अच्छा लगे जिसके according आपके पास time है आप उसका यूज कर सकते हैं तो कि हम first method आपको बताते हैं basic concept कैसे clear करना है पहला तरीका तो यह है आप किसी भी class में हम example के लिए माल ल आ नहीं जो भी class उन्होंने पढ़ा उसमें अच्छे तरीके से math नहीं complete कर पाएं ठीक है अब आपको क्या करना है कि आप class 1 से लेकर के class 8 तक के math का book लीजिए फर्ट दिन class 1 का book देखेंगे और इसमें आप easily कर सकते है class 1 के book में ज्यादा कुछ होता नहीं है आप उसको 2-3 किन गंटे में complete कर सकते हैं उस book को लीजिए उसमें देखिए ऐसा क्या concept है जो आपको नहीं आ रहा है आप उसे सीख लीजिए फिर class 2 का book लेंगे उसमें भी ज्यादा कुछ नहीं होता है आपके लिए क्योंगे आपको 9th class में है तो easy होगा आप जल्दी complete कर पाएंगे उसक करना है फिर यहां पर skip मत किर जाएगा कि यह चीज नहीं समझ में आ रहा था हम भाद में समझ लेंगे बिल्कुल यह नहीं करना है इस बार जब आप फिर से सुरू करना है तो वहीं पर doubt clear करें उसके बाद ही आगे पड़े और साथ में एक notebook रखें हां उस notebook में जो concept आपको आपकी concept जो आप पढ़ रहा है अभी उस concept का examples question स्रिफ solve करिए साथ में ताकि क्या होगी आपका हर concept पर practice हो जाए और notebook में जो important note होगा उसे लिखते जालेंगे यह process आप करते आएंगे class 3 के बाद 4 का करेंगे फिर 5 का करेंगे फिर 6 का करेंगे 7 का करेंगे फिर 8 का करेंगे देखें इसे आप एक महिने में असानी से complete कर सकते हैं क्योंकि आप इसे एक बार पढ़ चुके हैं तो easily इसे complete कर लेंगे जो concept आपको जहां पर doubt उसे clear कर लेंगे जब आप class 8 तक का math complete कर लेंगे तो class 9 का book उठाईए और जो भी chapter पढ़ना है आप क्योंकि आप पढ़ चुक एक बार पढ़ लेंगे सारा चीज रिकॉल बजाएगा और फिर आप स्टार्ट करें class 9 का chapter आप देखेंगे कि math पहले आपको पढ़ने में boring लग रहा था वो math आपको पढ़ने में interesting लगेगा और आप easily math solve कर पाएंगे यही तरीका है दोस्तो math solve करने का तो आप पहले इस त time कम है उनके लिए माली जे कोई class 10th का student है जिसे इस बार बोड देना है या class 12th का student है जिसे बोड देना है तो वो उनके पास और भी subject होता है तो उनके पास उतना time नहीं है कि वो फिर से start करेंगे class 1 से book पढ़ना और मेरे ख्याल से class 10th में है तो आप आपके पास कुछ तो knowledge ह लोगाई मैत का तो आप क्या करें class 10th का जो book उधाते हैं solve करने के लिए जो भी chapter पढ़ने के लिए उस बाद थोड़ा basic concept को समझने की कोसिज करें आप इसे कैसे करेंगे जैसे माली जे class 10th का कोई भी chapter लेते हैं तो class 10th का जो भी chapter आप लेते हैं तो देखें कि वो chapter इसे पह जैसे ही clear हो जाएगा अब वहाँ जब पढ़ रहा है तो एक चीज़ ध्यान दें वहाँ सारा question solve नहीं करना है बस concept पढ़ना है और example करना है क्यों question solve करेंगे आपको काफी time लगेगा आपको class 10th का भी book पढ़ना है तो वहाँ पे concept जैसे clear कर लेंगे तो notebook में note कर लेंगे उस से पहले जो उस chapter को पढ़े थे उसको एक बार पढ़ लिये तो सारा concept क्या हो गया recall हो गया और जो doubt था वो clear हो गया तो सारे चीज़े basic आपके ध्यान में आ गया है तो अब आप जब यह start करते हैं class 3 का book तो easily समझ पाते हैं जैसे माले जे class 12 में अगर आप तिरकोन मिती पढ करेंगे वह easily समझ में आपको आएगा तो इस तरीके से आप क्या करें basic concept को clear कर सकते हैं आपका एक idea लगजाएगा कि basic concept क्या होता नहीं तो आप फिर सोचते रहते कि basic concept में पढ़ना क्या है तो जब भी आप किसी भी class का book start करें तो एक तो यह भी आप कर सकते हैं कि उससे पह तो दोस्तो इस तरीके के और वीडियो के लिए चैनल को subscribe कर लिजिए वीडियो को like कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कर ये और आप नीचे comment में लिख सकते हैं अगर आभी भी आपके मन में कोई doubt है तो आगे हम क्या आपको बता सके